आगरा के सिकंद्रा शेत्र में मंगलवार देज रात कंटेनर बेकाबू होकर हाइवे किनारे सो रहे साथ लोगों पर चड़ गया हाथसे में छे की मोथ हो गई जबकि गंभी रुप से खायल हो गया घायल को उस्पताल में भरती करवाया गया है देज रात यह हाथसा तब हुआ जब गुर्द्वारा गुरू का ताल के पास मुथुरा की ओर जा रहा कंटेनर बेकाबू हो गया बेकाबू कंटेनर हाइवे किनारे नाले के पटाव पर सो रहे लोगों पर चड़ गया पुलिस ने कंटेनर को कबजे में ले लिया है और उसके चालक और परिचालक को भी हिरासत में लिया है पुलिस ने बताया कि कंटेनर खाली था जिसे मैनपूरी से गुरुगराम ले जाये जा रहा था कंटेनर का चालत मैनपूरी के किष्णी शेतर के इंडिया काउं का रहने वाला मुनेश था उसके साथ क्लीनर सिंटू भी था यह मंगलवार की रात करीब धाई बजे कंटेनर लेकर ट्रांसपोर्ट नगर की ओर से मतुरा की तरफ जा रहे थे तब ही यह हाथसा हुआ हाथसा गुर्द्वारा गुरू का ताल कट के पास हुआ मोड पर यह कंटेनर अन्यंतित हो गया और हाईवे की नारे बने ढखके हुए नाले के ऊपर चड़ गया कंटेनर यहाँ साथ लोगों पर चड़ गया ड्राइवर ने हाथसे के बाद भी ब्रेक नहीं लगाए हाथसे के बाद ड्राइवर कंटेनर को हाईवे की ओर मोड कर टेज गती से भागने लगा लेकिन पूलिस ने पीछा करके उन्हें पकड लिया पूलिस की चीता मोबाइल यूनिट घटना स्तल के पास ही थी ऐसे ही लेटेस को बहें पाने के लिए बेल आइकन को फ्लिक कर हमारी चैनल को लाइव शेर और सब्सक्राइब करें घंदेवारी कर दोड़िए बेल यूलिस ने शेम से लिएी से रखने पास ही और सब्सक्राइब को अवल्रे के लिएगारी कर दो वल्रे के लिए खंवलम आइड लेगारी झाल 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 झाल